श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए, होली का पावन पर्व आने वाला है और होलिका दहन पर होलिका की राख से हमारे घर की सारी नकारात्मक शक्तियां दूर होने वाली हैं। कुछ ऐसे उपाय करने हैं जिससे हमारे घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होगा और हमारे घर से क्लेश खत्म होगा और हमारे घर में जो भी जितने भी सदस्य हैं उन पर जो भी विघ्न आ रहा है वो सब दूर होने वाला है। पूज्य गुरुदेव की कथा सुन करके प्रयास करते हैं कि आप तक उनके दिव्य उपाय बिल्कुल सरल विधि से, सरल तरीके से पहुंचाए जाएं ताकि आप उन उपायों को कर पाएं। अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें और कमेंट में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखें। देखिए, करना क्या है आपको, होलिका दहन का जो समय है पहले वो जान लीजिए। फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि को होलिका दहन किया जाएगा और इस बार यह शुभ तिथि 17 march दिन गुरुवार को है। और हमारे धर्म में, हमारे देश में होली का धार्मिक महत्व है। माना जाता है कि होली के दिन यदि हम कोई उपाय करते हैं तो वो काफ़ी लाभदायक होते हैं। होलिका दहन की पवित्र अग्नि से सभी तरह की परेशानियां, रोग व्याधि का नाश करने की क्षमता होती है। होलिका दहन की पूजा का शुभ मुहूर्त रहेगा रात्रि में नौ बजकर बीस मिनट से दस बजकर इकतीस मिनट तक। ध्यान रखें, ये जो उपाय आप करेंगे जो होलिका की राख से होगा, ध्यान रखें दहन की जो राख से होगा वो उपाय आपको करना है और ये आपको होलिका दहन के समय के बाद ही आपको करना है। ध्यान रखें, हो सकता है कि राख जो है वो गर्म हो तो आप किसी भी कटोरी या किसी भी चीज़ में लेकर के आ सकते हैं। ज़्यादा राख लेकर के नहीं आनी है, केवल एक चुटकी राख ही आपको काफ़ी है। ध्यान रखिए, या तो एक चम्मच आप राख लेकर के आ जाएं। अब आपको करना क्या है ये आप जान लीजिए। देखिए, होलिका दहन के समय कई प्रकार के लोग कई प्रकार की नाना प्रकार की चीज़ें उस होलिका दहन के अंदर डालते हैं ताकि नकारात्मक शक्तियां उनके घर से, जीवन से दूर चली जाए। और आप भी कई प्रकार के उपाय भी करेंगे, लेकिन आपको क्या करना है, आज एक चुटकी राख लेकर के आना है। ध्यान रखें, आपको जो राख लेकर के आएंगे आप घर के बाहर ही आपको सबसे पहले एक चौकुर काला कपड़ा लेना है और उस काले कपड़े के अंदर ये होलिका की जो राख है वो आपको रख देना है। और उसके बाद उसकी एक पोटली बना लें, छोटी सी पोटली बनाना है, ज़्यादा बड़ी नहीं बनाना है, छोटी सी पोटली बना लें और उसे काले धागे से लपेट लें और बांध लें। अब आपको क्या करना है, आपके पूरे घर को देखना है और आप मन में धारे कि मेरे घर में जो भी नकारात्मक शक्तियां हैं, जो भी विघ्न मेरे जीवन में आ रहा है वो सब दूर हो जाए। अब आपको ये जो पोटली है, अब क्या करना है, आपको एक लाल चौकुर कपड़ा लेना है और उस लाल चौकुर कपड़े के ऊपर ये काली पोटली रख देना है। वापस से आपको काले धागे से आपको ये बांध देना है। वापस से एक पोटली बन जाएगी, यानी कि अंदर राख है, उसके ऊपर काला कपड़ा है और उसके ऊपर लाल कपड़ा है। काले कपड़े पर काला धागा होगा और लाल कपड़े पर भी काला धागा होगा। ध्यान रखें, थोड़ी सी जो गोप आती है ना वो भी आप ले सकते हैं, क्योंकि इस चीज़ को आपको टांगना है। कहाँ पर टांगेंगे? आपके घर के मुख्य द्वार पर। ध्यान रखें, इस प्रकार से आपको ये उपाय करना है। आपके घर में कभी भी नकारात्मक शक्तियां प्रवेश नहीं करेगी, जो प्रवेश कर चुकी है वो भी दूर चल जाएगी।
हो सकता है आपके घर में कई प्रकार की समस्याएं हैं, वो सब भी इस होलिका दहन की राख से दूर होने वाली है। तो ध्यान रखें, इस राख में इतनी क्षमता होती है कि आपके घर के ओरा को चेंज कर सकती है, ओरा को बदल सकती है। तो ये जो राख है ये आपके पूरे घर के वातावरण को पवित्र करेगी, निर्मल करेगी, सौम्य करेगी और घर में जो भी व्यक्ति रह रहा है वो बिल्कुल सकारात्मक सोच वाला हो जाएगा और उसके हर काम होने लग जाएंगे। तो बहुत ही अच्छा उपाय है वातावरण को शुद्ध करने के लिए। ये होलिका की एक चुटकी राख ही काफ़ी है। ध्यान रखें, घर के बाहर आपको लटकाना है आपके मुख्य द्वार के ऊपर। अगर कुछ भी चीज़ समझ में ना आ रही हो तो कमेंट में पूछ लेना, गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।